नवस्कार दोस्तों मैं आप सभी का दोस्तों रानू एक वख फिर से स्वागत करता हूँ आपके और हमारे यूटूब चनल स्मार्ट टेक में दोस्तों अगर आप मध्यप्रिदेश की निवासी हो और मध्यप्रिदेश की किसी भी कॉलेज में फर्स्ट टियर में एडविसल लिया हूँ फिर चाहे वो किसी भी सब्जेक्ट से हो तो यहाँ पर आपने स्कॉलर से फर्म तो भराई होगा अगर स्कॉलिस से फोर्म भरा है तो यहाँ पर आपको पता होगा कि स्कॉलिस से फोर्म भरते बक्त किसी प्रया कि बैंक ci DJ LE आप वही फिले पर नहीं की जागरिये तो ऐसे में सवाल यह आता है कि आपकी जो इसकॉले से पर वो किस अकाउंट में आईगी दोस्तों पूरी डीटेल्स आज किस वीडियो में मैं आपको बताने बाला हूं तो वीडियो के साथ अंधर तक बने रहीगा और अगर आप हमारी चैनल पर नहीं हो तो पिलिज हमारी चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर किजिएगा तो चलिए दोस्तों वीडियो की सुरुवात करते हैं चलते हैं पूरी डीटेल्स अब दोस्तों यहां पर सबसे पहले तो आपको यह चेक करना होगा कि आपके MP टास्क के आईडी पर बैंक अकाउंट लिंक है कि नहीं यहां प्रेंट प्रूफाइल डीटेल्स के आपको कल सब्सक्रों है, जैसे ही कलेक करोगे तो देखे हैं पर थोड़े सी प्रोसेस पग्ईरा चलाइगी, इसके बाद आपके जो प्रोफाइल की डीटेल हो यहां पर पूरी तरीके से खुल कर साम्रें आ जाईगी, अब यहां पर देखी यहाँ पर आपको थोड़ा से नीची की तरह पाना है तो यहाँ पर आधार link bank status लिखा देखेगा जब आप clear अपना पूरा form भल लोगे तब ही इस चीज पर आपका लिखा देखेगा कि आपका आधार काड़ यहाँ पर link है या नहीं अगर link होगा तो clear तो आप लिखा रहेगा अगर link नहीं होगा तो यहाँ पर अनूर पास्तित लिखा रहेगा ठीके ना तो यहाँ पर इस तरीके से आपको चेक करना है कि आपका bank खाता MP टास की ID से link है या फिर नहीं अब यहाँ पर मैं आपको बता दू कि यह जो आपका bank account है वो automatic link कैसे होता है देखी यहाँ पर dbt का नाम आपने सुना होगा direct benefit transfer तो यहाँ पर होता क्या है कि एक government द्वारा चलाई जा रहे है इसकी में इसके अंतरगत आपके आधार काड़ स services होती है जितना भी आधार कार्ड के थुरू पैसा आता है आपके bank account में तो बो dbt के थुरू जो भी account link होता है उसी खाते में आता है अब यहाँ पर अगर आपको चेक करना है कि आपके आधार कार्ड में dbt खाता link है या नहीं तो उसे किस तरीके से चेक करें जिसके लिए आपको यहाँ पर simply uidai.gov.in की मतलब की आधार कार्ड की official website पर यहाँ पर आ जाना है ठीक है यहाँ पर आगे तो माय आधार का section मिलेगा यहाँ पर आते जाना है तो यहाँ पर देखिए आधार services में आपको यहाँ पर नीची की तरब check आधार bank check आधार oblique bank linking status यहाँ पर लि देना है यहाँ पर एक चीज का business ध्याना था कि कि आपका आधार कार्ड mobile number से link होना चाहिए ठीक है ना क्यूंकि उस mobile number पर आपका OTP आएगा तो उस OTP को यहाँ पर आपको डाल ला हुगा तो देखिए जैसे मैं आधार नमबर डाल देता हूं capture डाल देता हूं यहाँ पर नीची तरफ एक बटन आ रहा है send OTP तो जो mobile नमबर लेंक होगा उस mobile नमबर पर एक OTP आएगा अब देखिए यहाँ पर OTP तो भेजा गया है और यहाँ पर OTP मेरे मोबाल में आ भी चुका है तो यहाँ पर मैं simply OTP यहाँ पर टाइप कि देता हूं OTP टाइप करने के वाँ सबसे नीची आपको submit का बटन देखेगा simply यहाँ पर क्लिक कर दीजीगा तो यहाँ पर देखिए congratulations your आधार bank mapping has been done यहाँ पर union bank मेरा link है खाता तो यहाँ पर अब मुझे परेशान होने की जरूरत नहीं है यहाँ पर भी check करने की जरूरत नहीं है कि यहाँ पर मेरा खाता link ह बताता है जो भी आपका bank होगा उसका नाम यहाँ पर लिखा आ जाएगा जो भी खाता link बताता है तो उसी खाते में आपका यहाँ पर scholarship आने वाली है ठीक है ना अब यहाँ पर बहुत से लोग इस method की थुरू अगर check करेंगे कि मेरा खाता link है या नहीं अगर जिन लोग का link नहीं होगा तो उन्हें dbt के थुरू यहाँ पर अपना खाता link करवाना हुगा अब यहाँ पर खाता किस तरीके से link करवाना है dbt के अंतरगत यहाँ पर इस चीज को जानने के लिए आपको मेरी next day जो वीडियो आने वाली उसको देखना होगा उसमें मैं आपको बिस्तार से बताऊंगा कि किस तरीके से आपको बैंक में कौन सा फर्म ले जाना है और किस तरीके से आपको यहाँ पर dbt के अंतरगत अपने खाते को link कराना है अगर बैंक आपकी बात नहीं सुनेगा तो उसका भी मैं आपको 100% पाय बताऊंगा कि आप घर पर बैठ कर भी अपना ख आपको वीडियो मिल जाएगा उस वीडियो में मैं आपको dbt के अंतरगत कितनी टाइप की scholarship कितनी टाइप की स्की में होती है सारी डीटेल बताऊंगा और साथी साथ किस तरीके से link करना है वह भी बताऊंगा तो चली दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही आज तो समझ आ करें तो चली दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही मिलता है नाइस्ट वीडियो में धन्यवाल